नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दोस्तों, 4 जुलाई बड़ा गुरुवार और इस दिन अद्भुत संयोग है। एक तो गुप्त नवरात्रि चल रही है, ऊपर से गुरु पुष्य नक्षत्र और रवि योग। दोस्तों, ज्योतिष में 27 नक्षत्र माने गए हैं और इनमें 8वें स्थान पर आता है पुष्य नक्षत्र और इस नक्षत्र का स्वामी स्वयं शनिदेव हैं। और ज्योतिषीय मान्यता के अनुसार इस पुष्य नक्षत्र में अस्थायित्व का गुण होता है, इसलिए इसमें आप जो भी वस्तु खरीदते हैं वह अस्थायी तौर पर आपके घर में सुख और समृद्धि देती है, इसलिए अच्छी चीज़ें इस दिन खरीदनी चाहिए। बहुत सारे हमारे भाई लोग इस नक्षत्र में खरीदारी करते हैं, व्यापार संबंधी बही खातों का कार्य करते हैं जो बहुत ही शुभ फल देते हैं। हम बात कर रहे हैं अगर यह नक्षत्र सोमवार, गुरुवार या रविवार को आता है तो विशेष वार और विशेष नक्षत्र योग निर्मित होता है। और गुरुवार को इस बार है पुष्य नक्षत्र, इसलिए गुरु पुष्य नामक योग बन रहा है। और गुरु पुष्य योग सभी पुष्य योगों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। तो आइए हम आपको इस दिन क्या करें कि जीवन में ढेर सारी खुशियां प्राप्त हो, इसके पहले ये आप जान लें कल का पंचांग, ताकि आप शुभ समय पर खरीदारी कर सकें। 4 जुलाई 2019 गुरुवार का दिन है। आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि, जगन्नाथ रथ यात्रा और पुष्य नक्षत्र रहेगा अर्ली मॉर्निंग यानी 4 जुलाई को पाँच बजकर बत्तीस मिनट से लेकर 5 जुलाई के सुबह दो बजकर इकतीस मिनट तक। राहु काल का समय है दोपहर दो बजकर नौ मिनट से दोपहर तीन बजकर चौवन मिनट तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य ना करें, वरना विघ्न आ सकती है। और अभिजीत मुहूर्त है दोपहर ग्यारह बजकर संतावन मिनट से दोपहर बारह बजकर तीन मिनट तक। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं पुष्य नक्षत्र की। मोती शंख बहुत ही दुर्लभ प्रजाति का शंख माना जाता है। यदि गुरु पुष्य नक्षत्र के दिन आप मोती शंख को अपने कारखाने में स्थापित करते हैं तो आपकी कारखाने की तेजी से उन्नति होने लगती है। अगर मोती शंख में जल भरकर, अक्षत भरकर लक्ष्मी जी के सामने रखते हैं, माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। और मोती शंख में आप रोज अक्षत के 11 दाने माँ लक्ष्मी को स्मरण करते हुए श्री महालक्ष्मी नमः का जप करते हुए डालते रहते हैं, भरते रहते हैं, तो ऐसा करने से कुछ ही दिनों में धन की समस्या आपकी दूर हो जाती है। अगर आपके व्यापार में घाटा हो रहा है तो मोती शंख आप धन के स्थान पर रखें, अपने गल्ला के स्थान पर रखें, आपका व्यापार दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की करने लगेगा।
दोस्तों, वैसे तो शंख बहुत प्रकार के होते हैं, लेकिन अगर आप गुरु पुष्य नक्षत्र के दिन सुबह नहा के शुभ मुहूर्त में, यानी कल के दिन, हमने जैसे कहा आप राहु काल के समय कोई कार्य मत कीजिएगा, हमने समय भी बतलाया है। दक्षिणावर्त शंख भी आप ला सकते हैं और ला को लाकर अपने घर में शंख पर केसर से थोड़े से जल के सहारे उसे घोल लें, कलर आ जाएगा। फिर अपने अनामिका उंगली यानी रिंग फिंगर से उस पर स्वस्तिक बनाइए और इसके बाद ओम श्रीं ह्रीं दारिद्राय विनाशिन्ये धन धान्य समृद्धि देहि देहि नमः, इस मंत्र का जप कीजिए। यकीन मानिए आपके जीवन से दरिद्रता चली जाएगी। और कहते हैं अगर रोज एक चावल इस मंत्र को पढ़ते हुए आप डालते हैं शंख में तो जीवन में कभी परेशानी ही नहीं आती है। दोस्तों, इसमें चावल डालते रहें और फिर जब लगे कि भर गया है, फिर एक डब्बे में उस चावल को रख लें और फिर से आप इसमें रेगुलर डालते रहें, आपकी जितनी दिन इच्छा है। और फिर इस चावल को आप और शंख को एक सफ़ेद कपड़े में बांधकर कम से कम सवा महीना यूज कीजिए, पूजा कीजिए इस तरीके से और अपने पूजा घर में रखिए या फिर अपने दुकान कारखाने में रखिए या अपने तिजोरी में रखिए। आपको घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं होगी। अब हम बात करते हैं कमल पुष्प की। अगर इस दिन आप गुप्त नवरात्रि भी है, पुष्य नक्षत्र भी है, अगर एक भी कमल पुष्प लाकर आप माँ लक्ष्मी को अर्पित करते हैं तो यकीन मानिए श्री की प्राप्ति होती है। जीवन में अगर आपके पास मान लेते हैं इस समय आप नहीं कमल फूल आपको प्राप्त हो रहा है, तब क्या करेंगे? आंखें बंद करें, दोनों हाथों के अंजुरी बनाएं एक साथ मिलाकर और ध्यान करें कि आपके हाथ में कमल का पुष्प है और आप माँ को चरणों में अर्पित कर रहे हैं। और ऐसी मन से आप मानसिक तौर पे कमल का पुष्प बनाते हुए अर्पित करें, आपको उतना ही पुण्य होगा। गणेश जी को भला कैसे लोग भूल सकते हैं? माता लक्ष्मी की पूजा होगी तो गणेश जी की भी होगी। गणेश जी को लाल पुष्प अर्पित कीजिए और गणेश जी की कृपा आपके ऊपर बरसती रहेगी। कहते हैं गुरु पुष्य नक्षत्र के दिन अगर आप माता लक्ष्मी की उपासना करते हैं तो फिर आपके जीवन में माँ लक्ष्मी आपके घर में ही रहती हैं। इन्हें आप लाल चंदन, अक्षत अक्षत कभी भी सादा अर्पित मत कीजिएगा, उसमें थोड़े से कुमकुम लगा लीजिएगा। लाल वस्त्र, थोड़ी सी दूध या फिर दूध से बने हुए पकवान, खीर वगैरह अर्पित जरूर कीजिएगा। संभव हो तो कमल का पुष्प अर्पित कीजिए, नहीं तो लाल गुलाब भी अर्पित कर सकते हैं। और माँ लक्ष्मी का मंत्र है ओम श्री विघ्न हराय पारदेश्वरी महालक्ष्मी नमः। इस तरह से माता लक्ष्मी को याद करने से गुरु पुष्य नक्षत्र के दिन, चूंकि ये बृहस्पति देव के नक्षत्र दिन है, गुरुवार का दिन है, तो भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी भी आपके घर परमानेंट रहेंगी। दोस्तों, एकांशी नारियल।
इस नारियल का प्रयोग आमतौर पर तंत्र क्रिया में किया जाता है। अगर आपको कहीं मिल जाता है तो गुरु पुष्य नक्षत्र के दिन ले आएं और अगर आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो हम एक अचूक टोटका बतलाते हैं। घृणा मत कीजिएगा। सबसे पहला इसमें यही है, आप प्रेम से ले आइए दुकान से, घर में किसी को बिना बताए आप आराम से अपने जहां आपको एकांत मिले उस नारियल को धो लें और उस पानी को प्रेम से पी जाएं। यकीन मानिए सवा महीने के अंदर आपको संतान की खुशखबरी मिल जाएगी। यकीन पे दुनिया कायम है और ऊपर वाले पर भरोसा रखें। दोस्तों, गुरु पुष्य नक्षत्र का दिन अपने आप में अद्भुत होता है। ये जो आप नारियल लाएंगे इसे रेशमी वस्त्र में अच्छे से आ, लाल रंग का रेशमी वस्त्र में लपेटकर और गुलाब की पंखुड़ी वगैरह अर्पित करके माँ लक्ष्मी के पास स्थापित करें। ये अचूक टोटका है। कहते हैं अगर जिसके घर में माता लक्ष्मी एकांशी नारियल, मोती शंख या दक्षिणावर्ती शंख होती है, उसके घर में कभी खुशियों की कमी नहीं होती। आपके घर भी आएंगी। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। हर हर।